तो शुरू करें। अभी तक हम लोगों ने बात की थी कि हम जो भी बिजनेस करते हैं उसके लिए हम लोग प्लांट लगाते हैं। प्लांट मतलब हमारी प्रोडक्शन यूनिट, उसके लिए हम लोग जगह जो है लोकेशन बहुत अच्छे से डिसाइड करनी होती है। लेकिन जब हम लोग किसी भी बिजनेस यूनिट के लिए प्लांट लगा रहे होते हैं तो उस प्लांट को लगाने के हमारे अलग-अलग लेआउट होते हैं और वो डिपेंड करते हैं कि हम किस तरीके का प्रोडक्ट बनाने वाले हैं। उन्हीं तरह के Plant layout जो चार हैं उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में कंसीडर करने वाले हैं, जो कि पेपर में लॉन्ग क्वेश्चन से पूछा जाता है, जिसको मैं बहुत शॉर्ट में कवर करने की कोशिश करूंगा। थोड़ा लॉन्ग हो तो वीडियो में बने रहिएगा, लेकिन ज्यादा टाइम नहीं लूंगा मैं, ठीक है। तो जो हम जो प्लांट लगाते हैं जहां पे हमारा प्रोडक्शन होने वाला है उसके चार मेन लेआउट होते हैं। पहला होता है प्रोडक्ट और Line, दूसरा होता है process और Functional, तीसरा होता है Fixed Position layout और चौथा होता है कॉम्बिनेशन टाइप लेआउट, ठीक है। अगर हम लोग पहले टाइप की बात करें जो कि प्रोडक्ट और Line layout होता है, तो अगर हम लोग कोई भी प्लांट लगा रहे होते हैं तो सारी मशीन्स इसमें एक सीक्वेंस में होती है, मतलब कि हम line by line step by step one two three four cup के अपने प्रोडक्ट को बना लेते हैं। इस लेआउट में एक ही तरह का प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस होता है ऑपरेटिंग एरिया में। मान लीजिए जैसे कार का प्रोडक्शन आप लोग जानते हैं, अगर आपने कभी देखा हो वीडियोस यूट्यूब में सर्च करके, तो production unit line by line होती है, पहले एक एक करके बनता जाता है और आखिरी में असेंबल होकर कार निकल जाती है, हर चीज फिट होते होते, ठीक है। इसके एडवांटेज भी होते हैं कि लोअर हैंडलिंग कॉस्ट होती है, लेस प्रोसेस होता है, ज्यादा यूटिलाइजेशन होता है मैन और मशीन का, कम एरिया चाहिए होता है, मटेरियल ट्रांसपोर्ट होता है, टेम्परेरी स्टोरेज रख सकते हैं, सिंप्लिसिटी हो सकती है। लेकिन इसके लिमिटेशन भी होते हैं कि फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है इसमें, ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है अगर वॉल्यूम के जो प्रोडक्शन होता है वो कम हो जाता है तो, ठीक है, क्योंकि आपकी मशीन चल रही हैं और अलग तरीके से कहीं रुका हुआ है काम लेकिन अब बंद हो गया है तो आप नहीं कर सकते। एक और दो Line जो है रनिंग लाइट कर रही होती है तो आप इसको आराम से पढ़ सकते हो। दूसरा जो आपका होता है process और functional layout, ये यूजफुल होता है जब हमको कम मात्रा में किसी भी प्रोडक्शन को करना हो या किसी प्रोडक्ट को बनाना हो। इस लेआउट में मशीन जो है वो सीक्वेंस में अरेंज नहीं होती हैं, बल्कि अरेंज होती हैं कि हमें किस टाइप का ऑपरेशन करना है। कॉम्प्लेक्स ऑपरेशंस की अलग मशीन है, सिंपल ऑपरेशंस की अलग मशीन है। ये नॉन रेपिटेटिव जॉब के लिए सुटेबल होता है। अब इसके एडवांटेज क्या होते हैं और लिमिटेशन क्या होते हैं, इसको आप स्क्रीनशॉट लेके आराम से पढ़ सकते हो। उसके बाद होता है Fixed Position layout. ये क्या होता है, ये आजकल बहुत कम यूज होता है आजकल की इंडस्ट्रीज में। इसका मेजर कंपोनेंट ये होता है कि ये फिक्स्ड लोकेशन पे रहता है, अदर मटेरियल पार्ट और टूल्स उस लोकेशन पे लाए जाते हैं काम को करने के लिए, ठीक है। जैसे आप अगर बॉयलर हो गया, हाइड्रोलिक हो गई, शिप्स हो गई, तो आप उस जगह पे सामान को लाते हो जहां पे आपको इसको बनाना होता है, ना कि आप इसको बनाने के लिए कहीं पे ले जाते हो। एक तरीके से हैवी लोग वो मटेरियल बना, आप शिप बनाना है तो आप उसको क्या है शिपिंग साइट पे बनाओगे। यहाँ से अगर बना दी बहुत बड़ी शिप तो उसको ट्रांसपोर्ट करके कैसे ले जाओगे भाई, ठीक है।
इसके भी आप एडवांटेज डिसएडवांटेज रीड कर सकते हो। और उसके बाद जो हमारा चौथा होता है, स्क्रीनशॉट ले लेना, अभी मैं टाइम दे दूंगा आपको, कॉम्बिनेशन टाइप लेआउट। जब सारे लेआउट कंबाइन कर दिए जाएं, कंपनी ऐसा तब इस्तेमाल करती है जब उसको कोई नीड लग रही होती है कि हम चारों कंबाइन करके अपना एक अलग लेआउट तैयार कर सकते हैं। हर लेआउट के अपने कुछ एडवांटेज होते हैं, कुछ लिमिटेशन होती हैं, उसको उसको हटाने के लिए हम लोग नए तरह के लेआउट बनाते हैं जो हो सकता है फ्यूचर में हम लोग को और ज़्यादा देखने को मिले। तो जो मैंने आपको तीन बताए, लाइन वाइज, उसके बाद में फंक्शन वाइज, तीसरा जगह पे ले जाने वाला। तो पहला ये स्क्रीनशॉट नंबर वन, दूसरा ये स्क्रीनशॉट नंबर टू, तीसरा ये स्क्रीनशॉट नंबर, एक सेकेंड, स्क्रीनशॉट नंबर थ्री। ठीक है, तो आप इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज खुद से पढ़ लेना, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बताना। जो Bussiness Organization है उसकी पूरी Playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.